Hello everyone, welcome to Jeevan Darshan. आज हम लोग एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, सर्कुलर अरेंजमेंट। सो दोस्तों, स्टूडेंट्स, अभी तक आपको हम लोगों ने ये सिखाया था कि अगर कोई ए बी सी लोग हैं, अगर वो सर स्ट्रेट लाइन में बैठे हुए हैं तो उनका कितना डिफरेंट पॉसिबल आउटकम्स होगा, मतलब कितने तरह से अरेंजमेंट होंगे, उनको सजाया जा सकता है। थ्री का फैक्टोरियल करते थे आप लोग और सिक्स आता था। लेकिन अगर यही लोग ए बी सी एक सर्कल में बैठे हैं तो इसका आंसर क्या होगा? इसके लिए उन लोगों ने फॉर्मूला दिया है कि अगर कोई लोग सर्कल में एन लोग बैठे हुए हैं, एन डिफरेंट लोग, अगर वो एन डिफरेंट लोग सर्कल में बैठे हुए हैं तो उनका how many type of arrangements होगा, वो टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स जो है एन माइनस वन फैक्टोरियल। उसी तरीके से अगर ये तीन है तो three minus one factorial that is equals to two. एक छोटे एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे इसको कि मान लो अगर ये ए बी सी सर्कल में बैठा हुआ है तो ये लोग अलग अलग जगह पे बैठेगा तो एक अरेंजमेंट होगा, उस तरीके से डिफरेंट टाइप्स ऑफ अरेंजमेंट होते जाएंगे, अलग अलग प्लेस को ऑक्यूपाई करेंगे। तो तो मान लो सी जो है यहाँ बैठा, बी जो है यहाँ बैठा और ए जो है यहाँ बैठा। तो ये हमने क्या किया, एक रोटेशन चालू किया एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो ये फर्स्ट फर्स्ट अरेंजमेंट हो गया। अब जो ए है वो यहाँ चला गया, जो सी है वो यहाँ आ गया और जो बी है वो यहाँ आ गया। तो ये दूसरा अरेंजमेंट हो गया। अब क्या करना है हम, अब हम बी को फिर भेजेंगे यहाँ। तो आप ध्यान दो कि बी तो पहले ही था यहाँ पर, अब फिर भेजेंगे तो ये मतलब एक रोटेशन पूरा हो चुका, कंप्लीट साइकिल हो चुका ओवर। फिर से बी सी ए आएगा, सी ए बी हो गया, बी सी ए, फिर बी आएगा, फिर सी आएगा, फिर ए आएगा, मतलब बी सी ए ओवर हो चुका है। तो टोटल कितने अरेंजमेंट हुए, टू अरेंजमेंट्स हैं। हमारा फॉर्मूला भी यही कहता है, factorial of three minus one equals to two. So total arrangement is two. अब मैं चाहता हूँ कि आप लोग ए बी सी डी ये चार लोग को लेके एंटी क्लॉकवाइज में रोटेशन करिए और मुझे बताइए कि आपके पास कितने टाइप्स ऑफ टोटल अरेंजमेंट्स हैं। पहले आपको फॉर्मूला नहीं लगाना है, आपको कोशिश करना होगा सी को एक बार यहाँ भेजो, फिर बी को एक बार यहाँ भेजो, एक पूरा कंप्लीट रोटेशन होने के बाद वन लिखना, फिर उसके बाद एक पूरा कंप्लीट रोटेशन करना, फिर टू लिखना, इस तरीके से करना। और बताना मुझे कि क्या आप लोग का कितना आकर इसका आंसर होता तो कितना फोर माइनस वन होता, three factorial that is equals to six. तो क्या आपके सिक्स डिफरेंट अरेंजमेंट्स आ गए? और अगर आ गए तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। तो चलिए अब मान लो, अब मान लो क्या एक सम ही है ए बी सी, ठीक है। अगर इसमें से मैंने बी को फिक्स कर दिया, मतलब बी कहीं नहीं हिलेगा, जिसको चाहे उसको हिला लो, तो मतलब सी ए और सी हिलेगा तो सी क्या जाएगा, सी एक बार यहाँ जाएगा तो ए यहाँ पर आ जाएगा, तो ये एक बार हो गया। अब ए वहाँ जाएगा तो वापस वही हो गया, तो कितना हुआ ये अरेंजमेंट, कितना तरीके से इसको अरेंज कर सकते हैं? ओनली आंसर जो आया है वो है वन। तो इसके लिए फॉर्मूला दिया गया, अगर कोई मान लीजिए एन डिफरेंट लोग हैं, उसमें से कोई एक व्यक्ति फिक्स हो जाता है, ठीक है, no two people have same neighbours, ऐसे क्वेश्चंस आए तो वहाँ पे बताया गया इसका फॉर्मूला है one half into n minus one factorial. तो यहाँ पे सिर्फ आपको दो ही फॉर्मूले लर्न करने, एक है factorial of n minus one और दूसरा है half n minus one factorial. अगले वीडियो में हम लोग इसके सम्स को सॉल्व करेंगे ताकि आपके सारे डाउट्स को क्लियर हो जाए। I hope you like the video, please do like and subscribe. Thank you.